हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Arjun. इस वीडियो में बात करेंगे हम स्केचिंग के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये मेरे पास Charcoal पेंसिल है जो कि सॉफ्ट है। तो इसको चलाने का तरीका देखो, जैसे बिल्कुल सॉफ्ट तरीके से आपने चलानी है और बिल्कुल एज टू एज नहीं चलानी, बिल्कुल सॉफ्ट स्ट्रोक्स होने चाहिए आपके। जैसे हम किसी चीज़ को रफ Drawing, जैसे Drawing बनाते हैं तो कुछ इस तरीके से पेंसिल हमारी चलनी चाहिए। तो ये एक प्रैक्टिस है हमारी स्किल के लिए। और जैसे हम टूटी फूटी पेंसिल चलाते हैं, जैसे धीरे धीरे चलाते हैं, स्ट्रोक्स नहीं दिखते या फिर फ्लो में नहीं आती पेंसिल का चलाना, तो ये प्रैक्टिस होती है। जैसे आपने लाइट एंड डार्क सर्कल्स इस तरीके से आपने बनानी है कुछ लाइंस, यानी कि प्रेशर कहीं पे देना है कहीं पे छोड़ना है। ये स्केचिंग के पहले का टाइम है। तो अभी मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे आप figure drawing बनाते हैं तो बिल्कुल सिंपल तरीके से बता रहा हूँ। जैसे आपने फेस का जेस्चर ले लिया, उसके बाद आपने इस तरीके से लाइनिंग ले ली, स्टिक फिगर बनानी है। जैसे बिल्कुल स्टिल होता है तो स्टिक फिगर की आपने जेस्चर्स बनाने हैं। इससे आपको पता चल जाता है कुछ स्ट्रोक्स का, कुछ एक्शन का, किस तरीके से हम उसको हैंडल करते हैं। तो ये फिगर्स हमें बताती हैं कि हमारी स्केचिंग किस तरीके की होने वाली है। उसके बाद हम इसको डबल कर लेते हैं, ठीक है। जैसे आपकी सिंगल लाइन है, उसके बाद ये डबल लाइन से हम बना लेते हैं एक पॉइंट्स, जो कि आपकी figure drawing के लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। जैसे कोई बॉक्स ले लिया या फिर कोई सर्कल ले लिया, आप कोई भी फॉर्म ले सकते हैं। आप जैसे रेफरेंस देखते हैं या फिर किसी की स्टडी कर रहे हैं, किसी बुक से कर रहे हैं, तो वो चीज़ें। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इमेजिनरी चीज़ों को समझते हैं, जो भी हमने अभी तक स्टडी की है कहीं से भी, बुक से भी, और उसको बना के देखते हैं कुछ एक्शन फिगर्स, कुछ भी सिंपल तरीके से। जैसे अभी आपको पता चल गया होगा कि सिंगल लाइन को आपने डबल किस तरीके से करना है, राइट। तो सबसे पहला जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है यही होता है कि आपने एक लाइनिंग ली और उससे कोई एक्शन लिया, उसके बाद आपने इसको डबल कर लिया, ठीक है। तो इस तरीके की प्रैक्टिस आप करेंगे पहले। उसके बाद आपको मैं बता देता हूँ, जैसे आपने कोई भी फेस या फिर कोई भी एक्शन आपने सोचा है, तो सबसे पहले फेस ले लिया, ठीक है। फेस का कोई भी एंगल ले लिया। जैसे मैं सिंपल इसलिए लेता हूँ क्योंकि पता चलता है साइड का कि साइड फेस सिंपल रहता है, कोई और एंगल लेंगे तो मुश्किल में हो जाता है। तो जैसे ये टॉर्सो मैंने अपनी साइड थोड़ा सा घुमा दिया, ठीक है। तो इस तरीके की लाइनिंग ले ली। अब ये जो चीज़ है यहाँ पे आ गई, ठीक है। पैर इसके थोड़े से फ्रंट पे आ जाते हैं। अब ये लाइन देखो सेंटर लाइन है, ठीक है, ये वाली लाइन जो है सेंटर पॉइंट यहाँ पे बन गया आके, टॉर्सो थोड़ा सा घूम गया, ये वाला पैर इधर कर लेते हैं। ठीक है, आपने समझना है कि मैं किस तरीके से बना रहा हूँ, कोशिश इस तरीके से करके देखना कैसे बनेगा। ये देखो टॉर्सो घूम गया, ये वाला पॉइंट शोल्डर वाला हो गया। अभी यहाँ पे जॉइंट आ रहा है शोल्डर का, ये चेस्ट लाइन आ गई और ये चीज़ इस तरीके से घूम जाती है, राइट। यहाँ से ये वाला पैर, ये वाला पैर यहाँ से, ठीक है, ये वाला हाथ इधर से, फिर ये वाला पॉइंट कोई भी एक्शन ले लो, इधर रख लेते हैं यहाँ तक, ठीक है। और फिर ये वाला पॉइंट हल्का सा फोर शॉर्टनिंग में हमारी तरफ आता हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी चीज़ पकड़ा दो। और ये वाला पॉइंट देखो हैंड का इस तरीके से यहाँ पे हैंड हो गया, ठीक है। यहाँ पे कोई भी चीज़ पकड़ा दो। मैं इसलिए कोई भी हाथ में कोई चीज़ दे रहा हूँ ताकि एक्शन रहे थोड़ा, कुछ भी बना के हम उसको एक एक्शन फिगर बना सकें, राइट, कोई हरकत मतलब हो सके, नहीं तो ये चीज़ें स्टिल रह जाती हैं। अभी ये देखो यहाँ पे कुछ पहना दिया इसके पैरों पे, जैसे कुछ भी इस तरीके से, ये वाला पॉइंट यहाँ पे पैर। अब देखो ये पूरी बॉडी किस तरीके से बैलेंस हो गई है, राइट। ये वाला बेल्ट वाला एरिया आ गया। अभी ऊपर इसके कुछ भी पहनाना है, कोई भी डिटेलिंग देनी है, उसके बाद हम कर सकते हैं। लाइनों को समझना है कि किस तरीके से लाइन आ रही है, कहाँ पे कौन सी चीज़ स्टेबल हो रही है, ठीक है। तो फेस बनाना या उसकी डिटेलिंग या फिर कोई करैक्टर, ऐसी चीज़ें बनाना ज़रूरी नहीं होता। जब भी आप कोई स्केचिंग करते हैं, इस तरीके की Drawing बनाते हैं, तो आपका पूरा फोकस जो है पूरी फुल बॉडी पे होना चाहिए। यहाँ पे और एक एग्जांपल लेते हैं सिंपल सी। जैसे अभी हम थोड़ा सा एंगल चेंज कर रहे हैं, फेस को थोड़ा सा नीचे से देख रहे हैं बॉडी को, क्योंकि जब भी आप कोई चीज़ करते हैं थोड़ा सा डिफरेंस होना चाहिए, अलग-अलग तरीके की चीज़ें होनी चाहिए। जैसे हम थोड़ा सा नीचे से देख रहे हैं तो जॉ लाइन दिखेगी फेस की, ठीक है। यहाँ पे मूछें बना देते हैं इसकी, थोड़ा सा करैक्टर में डिवाइड करते हैं इसको। ये देखो अभी फेस आपको थोड़ा सा फील हो रहा होगा कि हम नीचे से देख रहे हैं। ये हेड चौड़ा बनेगा, फिर ये नेक थोड़ा सा अपनी वाली साइड कर लेते हैं, ये यहाँ तक शेडो, फिर उसके बाद ये हमारी तरफ घुमा लेते हैं थोड़ा सा। ये हो गया सेंटर लाइन टॉर्सो का। ये चेस्ट लाइन नीचे से देखेंगे हाइट की तो ये चीज़ें थोड़ी सी छोटी बनेंगी। यहाँ पे शोल्डर, ठीक है, पूरा फ्री होके काम करना है, यानी कि अगर आप ज़्यादा सोचेंगे, ज़्यादा चीज़ें करने की कोशिश करेंगे, डिटेल ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे, तो हम इन चीज़ों को फ्रीली समझ नहीं पाएंगे। ये देखो स्ट्रोक्स हैं कुछ, अभी हमें किस तरीके से इसको हैंडल करना है, कोई भी एक्शन बनाना है, यहाँ स्टेबल खड़े हुए बनाना है, तो यहाँ से पहले टॉर्सो को देखते हैं, ये होगी बाजू, ठीक है, दोनों साइड निकाल दी हमने। ज़रूरी नहीं है कि ऐसे ही करना है, कोई भी एक्शन बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये बना रहे हैं हम, साइडों पे निकाल दी बाजू, बाद में सोचेंगे कि किस साइड करना है। ये टॉर्सो थोड़ा सा इस साइड से दिख रहा है, पीछे बैक साइड, यहाँ पे शेडो थोड़ी सी लगा देते हैं, क्योंकि ज़्यादा डिटेल में नहीं, बस सिर्फ समझ रहे हैं कि किस चीज़ को बैलेंस करना है, किस तरीके से नीचे लेके आना है इसको, पूरी बॉडी को। तो यहाँ तक पैर आ गया इसका, ठीक है। दूसरा स्टेबल रखने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे लेके आते हैं, ठीक है। अभी देखो यहाँ तक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके बाद कुछ भी यहाँ पे पहना दो इसके, जैसे लॉन्ग नेक शूज़ होते हैं इस तरीके से, मतलब एंजॉय होना चाहिए आपकी स्केचिंग में, कुछ स्ट्रोक्स होने चाहिए, कुछ करैक्टर अपने तरीके से आप बना सकते हैं जब आपको थोड़ा सा हैंडल करना आ जाता है। तो मैं इन चीज़ों को जब स्टडी करता हूँ, ये जैसे रात को भी मैं ये स्टडी कर रहा हूँ तो सोचा वीडियोस भी बना लेते हैं। तो स्टडी करने का तरीका ये है कि आपसे कुछ चीज़ें सही बन रही है नहीं बन रही, कुछ गलतियाँ हो रही हैं, नेक्स्ट स्टेप में फिर से उसको सुधारना है। मतलब ये सीखने का एक ज़रिया यही है कि अगर हम क्वांटिटी ज़्यादा रखेंगे तो धीरे-धीरे फिर क्वालिटी बननी स्टार्ट हो जाती है। जैसे अगर आप सिंगल लाइन से काम नहीं कर रहे हैं, 10-12 लाइंस लगा के फिर कोई लाइन निकलती है, धीरे-धीरे आप करेंगे तो आपको ऐसे स्ट्रोक्स में काम करना जाएगा। अभी जैसे ये मेरी भी प्रैक्टिस चल रही है कि हम ज़्यादा लाइनों से निकल के कुछ लाइंस ऐसी हो कि हमारी सिंगल लाइन बन जाती है, ठीक है। तो ये स्टडी साथ के साथ चलती रहती है। ज़रूरी नहीं है कि हर एक चीज़ हमारी परफेक्ट हो, हमें सारी चीज़ें क्लियर ही करनी है कि कोई गलती ना हो। तो सबसे पहले ज़रूरी ये है कि उसको बैलेंस करना, उसको स्टेबल करना, पूरा नीचे तक उसको फुल बॉडी बनाना और एक एक चीज़ की स्टडी करना, जैसे हैंड्स की होगी, नेक की होगी, टॉर्सो की होगी, पैरों की स्टडी होगी। तो ये धीरे-धीरे इनकी भी स्टडी हमें ज़रूरी है करना, क्योंकि जब भी आप फुल बॉडी बना रहे हैं तब आपको रियलाइज़ होता है कि आप किस एंगल में आ, फेस बना रहे हैं या फिर किस एंगल में इसके हैंड या फिर पैर बन रहे हैं, तो वो एंगल आपको आना चाहिए। नहीं तो फिर वहाँ पे जो गड़बड़ होती है तो सारी बॉडी में गड़बड़ दिखने लग जाती है। जैसे ये हैंड मैंने अभी तक क्लियर भी नहीं किया, लेकिन वो एक्शन में लग रहा है कि कोई चीज़ उसने पकड़ी हुई है, राइट। अभी मैं थोड़ा सा फेस के बारे में बता देता हूँ।
जैसे फेस है तो फेस की ये जॉ लाइन है, मैं आपको फ्री बता रहा हूँ, जैसे कोई भी मेथड नहीं ले रही, ये जॉ लाइन होगी हमें दिख रही है, तो ये जो जॉ लाइन है उसके अकॉर्डिंग ही हमने सारी लाइंस जितनी भी बननी है वो लाइंस इसी तरीके से खींचनी है। यहाँ पे हमारी चिन्ह होगी, यहाँ पे हमारा नोज़ रख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, और नोज़ से हल्की सी ये रख लेते हैं आइज़, और फिर ये फोरहेड हो गया, यहाँ पे इस साइड कम और इस साइड आइज़ कम दिखती है दूसरी, और थोड़ा सा हम नीचे से इसको देख रहे हैं तो कुछ इस तरीके से बन जाता है फेस, ठीक है। यहाँ पे लिप्स बनेंगे, क्योंकि जब भी किसी चीज़ को पर्सपेक्टिव में देख रहे हैं अभी तो ये चीज़ें कम दिखेंगी हमें। ऊपर की तरफ जाते जाते जैसे फोरहेड छोटा सा थोड़ा सा छोटा होगा, यहाँ पे नेक है तो कुछ इस तरीके से बनेगी, ठीक है। ये पॉइंट्स हो गए। अब कोई भी एंगल ले लो, यहाँ पे, यहाँ पे कान हो गया, ये हेयर लाइन। तो हमें जितना नीचे से देख रहे हैं उतना ये लगना चाहिए कि हम नीचे से पोज लिया हुआ है, जॉ लाइन दिख रही है नीचे वाली। अगर हम फ्रंट से देखेंगे तो कुछ अलग से ये बनेगा, ठीक है। अब और नीचे जाएंगे तो फोरहेड बहुत छोटा हो जाएगा, आईज, नोज, ये बिल्कुल डिस्टेंस कम होता जाएगा। तो ये चीज़ें हैं, जैसे ये नेक है तो इनको सिलेंड्रिकल शेप में देखते हैं, जैसे ये है, तो अगर हमें नीचे वाले साइड से देख रहे हैं तो ये पॉइंट्स इस तरीके से दिखेंगे, ठीक है। ये लाइन जो है कुछ इस तरीके से हमें दिखेगी। तो ये ज़रूरी है कुछ समझना, कुछ टेक्निकल पॉइंट्स होते हैं, आपको खुद को थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी तो जल्दी याद आएगा। तो अभी यहाँ पे वैसे हमने मुस्टैचेस वहाँ पे लगाई थी मुझे, तो यहाँ पे भी लगा देते हैं, ठीक है। तो वही करेक्टर यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो जाएगा, राइट। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कुछ पोर्ट्रेट की स्टडी, जैसे हमने कोई भी फिगर बनाई उससे कोई भी चीज़ें हमें कम लगती है तो साइड पे आप स्टडी करते रहिए। अभी मैं आपको और सिंपल बताता हूँ कुछ पोज़। जैसे आप साइड पोज़ लेते हैं कोई भी साइड फेस, यहाँ पे फेस का जेस्चर, कुछ भी डिटेल नहीं कर रहे हम इसके। मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि स्टार्टिंग में जो हमारी स्टडी होती है figure drawing वो किस तरीके की रहती है। हम सीधा डिटेल में चले जाते हैं, लेकिन डिटेल में नहीं, कुछ इस तरीके की स्केचिंग बहुत ज़रूरी होती है हमें समझने के लिए। जैसे ये पैर यहाँ पे आ रहा है, कुछ भी अपने ब्रॉड या फिर कुछ मसल्स वगैरह कुछ नहीं समझने, अपने सिंपल लाइन लेनी है कुछ इस तरीके से शेप लेनी है, ठीक है। जैसे ये पैर आगे की तरफ हो गया, तो आपको बस इतना रखना है कि कोई पैर बड़ा या छोटा ना लगे, कुछ स्टेबल रहती चीज़ें बने। जैसे ये पैर है, कुछ इस तरीके से रख सकते हैं, ठीक है। हल्का सा फोर शॉर्टनिंग में रखते हैं, जैसे उधर से थोड़ा सा हमारी तरफ आता हुआ। यहाँ पे शोल्डर, अगर हम इन चीज़ों को देख रहे हैं कि आगे की तरफ करना है तो शोल्डर थोड़ा सा आगे कर दिया, ये चीज़ यहाँ पे कनेक्ट करती है। आप अपनी बॉडी को फील करके देखिए कि जब भी आप कोई बाजू आगे करते हैं तो आपका शोल्डर आगे जाएगा, पैर इस तरीके से रखेंगे तो आपकी बॉडी बैलेंस किस तरीके से करती है, ठीक है। पैर कैसे रखते हैं, हैंड में कोई चीज़ पकड़ते हैं वो किस तरीके से होल्ड होती है, आपकी गर्दन जब किसी साइड घूमती है तो आपके शोल्डर पे कितना चेंज आता है या टॉर्सो कितना घूमता है, ये हम फील कर सकते हैं। अब जैसे ये बाजू मैं सीधी बना रहा हूँ तो शोल्डर थोड़ा सा आगे आएगा। तो ये मूवमेंट छोटी-छोटी हमें समझनी है। जैसे हम खुद मूव करते हैं तो हमें पता होता है कि एक भी अगर बाजू हिलाई तो पूरी बॉडी में हलचल होती है। तो इस तरीके से जो कंपोजिशन है पूरी बॉडी की वो हमें समझनी होती है, राइट। तो एक कोई भी अगर हम एक पार्ट हिला रहे हैं किसी चीज़ का, हम बॉडी का अगर एक बाजू हिल रही है, बाकी बॉडी बिल्कुल नहीं हिल रही है, तो मतलब एक स्टिलनेस आ जाती है बॉडी में। पूरी जो मूवमेंट है वो समझनी बहुत ज़रूरी है जब भी हम figure drawing एक्शन में बना रहे हैं, राइट। जैसे इसका बैलेंस है तो उसको थोड़ा सा झुकाया हुआ आगे की तरफ, और ये वाला पॉइंट देखो इसको थोड़ा सा हमारी तरफ आ रही है लेग्स, तो थोड़ा सा फोर शॉर्टनिंग में रखेंगे, थोड़ा सा इस साइड जाता हुआ, ठीक है। पैर, अभी ये पैर दूसरी साइड वाला है तो हमारे इस पैर से थोड़ा सा उधर वाली साइड जा रहा है, ठीक है। कोशिश ये करनी है कि चीज़ों को हम किस तरीके से समझ रहे हैं। ये पॉइंट्स जो मैं लगा रहा हूँ ये सिलेंड्रिकल शेप हमें समझ आती है। देखो ये पैर थोड़ा सा उधर वाली साइड है और सिलेंड्रिकल शेप किस तरीके से मूव कर रही है उस तरीके से। बैक पे इस तरीके से दूसरे वाला हैंड रख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसी जो फिगर्स हैं वो ज़रूरी होती है हमें डिटेलिंग से पहले बनाना। यहाँ पे एक और बना के दिखाता हूँ मैं, जैसे ये वाला एंगल ले लिया फेस का, ठीक है, सिंपल लाइन, साइड फेस, और इसका अगर हम टॉर्सो और हैंड्स कुछ अपने तरीके से मूव करेंगे, जैसे ये वाला पॉइंट हो गया आगे, ठीक है, यहाँ पे होगी नेक और टॉर्सो, ये शोल्डर, यहाँ पे ये वाला एंगल हो गया। अभी चेस्ट वाला पॉइंट ये आ गया हमारे पास। तो धीरे धीरे हम टॉर्सो को समझना है। जैसे ये नेक वाले मसल्स हैं तो यहाँ पे अटैच हो गए, ये कम दिखेगा। ये वाला हैंड इस तरफ जा रहा है, तो यहाँ पे मसल्स थोड़े से यहाँ तक समझ आ गया आपको। ये वाला जो पॉइंट है, आप देखो यहाँ पे शोल्डर इस तरफ चला गया और जो बॉडी का टॉर्सो है वो यहाँ पे अटैच करता है पूरा घूम के। ये वाला यहाँ पे अटैच करेगा, ये वाला पीछे से ये लाइन आ रही है, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से मूवमेंट इसकी, यहाँ पे डार्क कर दिया थोड़ा सा डेप्थ दिखाने के लिए। अब ये टॉर्सो को थोड़ा सा घुमा लेते हैं यहाँ पे, ये आगे सामने वाला पॉइंट्स इधर कर देते हैं एक पैर को, ठीक है, एक पैर नीचे कर देते हैं, ठीक है। अब ये देखो टॉर्सो बैलेंस हो गया, हैंड बैलेंस हो गया, पूरा मतलब फिगर आगे तक हम बना सकते हैं, राइट। तो यहाँ तक पॉइंट्स जो है समझना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद हम नीचे बैलेंस कर सकते हैं, उसको कुछ भी पहना सकते हैं, कोई भी मसल स्टडी कर सकते हैं, राइट। अभी हम कुछ डिटेल की बात कर लेते हैं। जैसे अभी तक जो स्टडी की है आपने जेस्चर की की है, किसी चीज़ को मैनेज करने की की है, यानी कि जो figure drawing है वो किस तरीके से मैनेज करते हैं। अभी मैं कोई भी फिगर आपको ये बना के दिखाता हूँ कि हम उसके बाद का पॉइंट क्या रहता है। मैं हर वीडियो में ये बताता हूँ, लेकिन फिर भी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं तो प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। हम किस चीज़ से क्या चीज़ सीख रहे हैं ये बहुत ज़रूरी है। अभी यहाँ पे हमने सिंपल कोई भी फेस वगैरह कुछ भी एंगल्स वगैरह कुछ ऐसा कुछ नहीं बनाया डिटेल। यहाँ पे कोई भी करैक्टर बनाए, ठीक है, कोई भी फेस ले लिया। अभी ये सारी चीज़ें हम इमेजिनरी कर रहे हैं। जितनी भी हमने स्टडी की है, जैसे हम याद रखते हैं चीज़ों को, तो हम इसको लिख के याद नहीं रख सकते, ठीक है। हमारी स्केचिंग, हमारी आर्ट जो है लिख के याद नहीं रखी जा सकती। अगर हम सोचते हैं इसके नोट्स बना लें या फिर इसको कुछ इस तरीके से संभाल के रखें, कुछ लिख के याद करने वाली चीज़ें रहेंगी, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये हमारी समझ काम करती है, हमारी स्टडी काम करती है, हमारी मेमोरी में जो चीज़ें स्टोर हो रही हैं, जितना हम किसी चीज़ को देख के बना रहे हैं, जितना हम कोशिश कर रहे हैं कि कॉपी करके किसी आर्टिस्ट को देख के, जैसे आप अभी इस चीज़ को देख के बना रहे होंगे, सीख रहे होंगे। मैंने बहुत सारे और आर्टिस्टों को देख के सीखा है, उनकी कॉपी करके सीखा है, ठीक है। तो कॉपी करने के बाद हम चीज़ों ऑब्ज़र्व जो करते हैं, जितनी भी आपकी ऑब्जर्वेशन है, जितनी आपके अंदर स्टोर हुई हैं चीज़ें, उसको इमेजिनरी करने की कोशिश कीजिए कि आपने जो सीखा है वो वो ड्रॉ कर सकते हैं या नहीं कर सकते, वैसे हम काम कर सकते हैं नहीं कर सकते। जो भी हमने figure drawing किसी से सीखी है बुक से, अगर हमने देख के बनाई है, उसके बाद कोशिश करो कि वो बुक्स हटा के बिना देखे बनाने की कोशिश करो। तो मेरा ये आइडिया है कि आप मतलब जितनी भी स्केचिंग कर रहे हैं देख के, उसके बाद आप खुद की सोच से बना के देखें कि कितनी चीज़ें आपको याद रहती हैं, कितनी आप उसमें ऐड कर पाते हैं, ठीक है। तो बहुत आसान होगा, आपकी स्केचिंग में बहुत सुधार आएगा। तो अभी देखो बिल्कुल ही सिंपल तरीके से कुछ लाइनिंग ली है, एक figure drawing बनाई है, राइट। तो शेडिंग वगैरह थोड़ी सी करते हैं इसमें, कुछ लाइनों में पहले मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि ये चीज़ें समझ में आए। बिल्कुल वैसे ही टॉर्सो है, बिल्कुल वैसे ही figure drawing है, कुछ करेक्टर बना दिया, ठीक है। कुछ इसके हैंड में पकड़ा दो, और ये वाला हैंड देखो थोड़ा सा फॉर शॉर्टिंग में है, तो कोई चीज़ इसके हैंड में पकड़ा सकते हैं, राइट। कोई बर्शा या फिर कोई तलवार या फिर कोई एलिमेंट्स, जो भी आपको अच्छा लगे। ये फिगर्स जो हैं मैं इसलिए ट्राई करता हूँ ताकि जो अपनी स्केचिंग है हम उसको यूज़ कैसे कर सकते हैं। कोई भी चीज़ बनाएं, कोई भी करेक्टर बनाएं, हम उसको यूज़ करके देखें कि हमारी जो figure drawing हमने सीखी है, जो जेस्चर सीखे हैं, स्टिक फिगर सीखी हैं, उसको धीरे धीरे हम किसी करेक्टर में डाल के देखें। मतलब आपकी स्टडी में इम्प्रूवमेंट तभी होगी अगर आप नेक्स्ट स्टेप सोच के रखें, उसकी स्केचिंग करके देखें, उसको स्टडी करके देखें। अभी देखो थोड़ा सा इसको बैलेंस किया है, एक करेक्टर बन गया है, ठीक है। अभी हम थोड़ी सी हम और डिटेल देते हैं, जैसे डार्क दे दिया। ये बहुत ही छोटा सा फेस है, लेकिन डार्क से दिखने लग जाएगा, हाईलाइट से पता चल जाएगा कि फेस का कोई करेक्टर है, राइट। और इस तरीके से डिटेलिंग इतनी नहीं होती कि आपको यहाँ पे फीचर्स बनाने पड़े, कोई एक्सप्रेशन बनाने पड़े। आपका जो बेसिक पॉइंट्स हैं वो सही होने चाहिए। आपके अगर शेडिंग कर रहे हैं तो शेडिंग का आपको एक सोर्स ले लीजिए। जैसे आपने एक साइड से लाइट ले ली, आपने एक या दो शेड में ही काम करना होता है स्केचिंग में, ठीक है। आपने ऐसे रेंडरिंग कर दी, या हैचिंग स्टाइल में या क्रॉस हैचिंग में कोई भी ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाना, बस इसको वैल्यू देनी है कि आपको पता चले। जैसे ये बंधा हुआ कुछ, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा रेंडरिंग कर दिया, इसको थोड़ा सा अलग कर दिया इससे, ठीक है। यहाँ पे एक साइड से लाइट आ रही है तो हम इस तरफ शेडो कर सकते हैं इसकी। ये टेक्निकल चीज़ें हैं जो आपको कम काम करना है लेकिन थोड़ा सा अच्छा लगे, हमें दिखने में ये लगे कि इस साइड से लाइट आ रही थी और शेडो इस तरफ जा रही है, ठीक है। अभी हम थोड़ा सा शेड कर देते हैं यहाँ पे, जैसे ये पॉइंट हो गया, ठीक है, ये गर्दन वाली साइड होगी, यहाँ पे कुछ पहना सकते हैं इसके, इस साइड थोड़ी सी शेड कर दी पूरी ड्रेस के ऊपर। अभी आपको पता चल रहा होगा साफ-साफ कि एक साइड लाइट है, एक साइड हल्की सी शेड कर दी, डार्क है। अगर आप इसको और ज़्यादा इम्प्रूव करना चाहते हैं, जैसे नेक्स्ट स्टेप में मैं आपको बताता हूँ, कोई भी ब्लेंडिंग टूल्स लीजिए, ये ज़रूरी नहीं है लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि इससे आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाता है कि आपने क्या किया है, शेड कितनी की है, कौन सी चीज़ कहाँ पे दिख रही है। जैसे अभी सिर्फ लाइनिंग थी, हल्का सा शेड कर रहे हैं, यहाँ पे देखो ये लाइट हो गया, हल्की सी शेड कर दी, इससे हल्का सा शेड कर दिया, क्योंकि जो लाइन दिख रही थी उसको थोड़ा सा हमने डार्क कर दिया। <clears throat> ये वैल्यू डार्क होगी इसकी, इसको थोड़ा सा डार्क कर दिया। यहाँ पे जो रेंडरिंग की है, हल्की सी शेड की है, उसके ऊपर लगा दिया ये स्मगलर, ये पॉइंट हो गया। अब ये देखो एक figure drawing जो हमने पहले जेस्चर लिया था, स्टिक फिगर बनाई थी, अब धीरे धीरे उसको क्लॉथ वगैरह उसके बना के एक अच्छी फिगर बना सकते हैं, राइट। तो अभी भी हम बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं कर रहे हैं, सिर्फ एक वैल्यू है जो हाईलाइट है और एक डार्क है शेड। ये ज़रूरी नहीं है कि हमने हर बार इस चीज़ को इतना ज़्यादा शार्प करना है या फिर ब्लेंडिंग टूल्स यूज़ करना है। आपकी क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए, उसी में से ही क्वालिटी निकल के आएगी ज़रूर। और 10-20 स्केचेस आप डेली कीजिएगा, आपको ज़रूर पता चल जाएगा कि आपकी स्केचिंग में, लाइनिंग में कितना फ़र्क आता है। तो स्केचिंग करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। अगर आपको ये मेथड अच्छा लगा तो हम इस तरीके की वीडियोस और करेंगे और प्रैक्टिस करेंगे। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी स्केचिंग के बारे में। Thank you so much for watching this video.